वा महोबा के वासियन को हमा कोटी कोटी प्रणाम पहुचे उत्रप्रदेश के राजपाल श्रीमती आनंदी बेन पटेल यूपी के लोग प्रिय कर्म योगी मुख मंत्री योगी आदित्यनाज जी केंद्रिय मंत्री मंडल में मेरे सैयोगी गजेजरसी सेखावच जी यूपी सरकार में मंत्री डक्तर महेंडरसी जी जी एस धरमेश जी संसद में मेरे साथ ही आरकेर सिंग पटेल जी, श्री पुष्पेंद्र सी जी, यूपी विदान परिशद और विदान समा के साथ ही, श्री स्वतंत्र देव सी जी, श्री राकेज गोश्वामी जी, अन्य जनप्रतिनी दिगान, और यहां पधारे मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, महोबा की एतियाहासिक धर्ती पर आकर, एक अलग ही अनुभूती होती है, इस समय देश, देश की आजहादी और राष्ट निर्माण में, जन जातिय साथियों के योगदान को समर्पित, जन जातिय गवरव सब्ता भी मना रहा है, इस समय पर वीर आलहा और उदल की पुन्य भूमी पर आना, यह मेरे लिए बहुत बड़ा सौभाग्या है, गुलामी के उस दोर में, भारत ने एक नई चेतना जगाने वाले, गुरु नानक देवजी का आज प्रकाश्पर्व भी है, मैं देश और दुनिया के लोगों को, गुरु परप्की भी अनेक अनेक सुपकावनाय देता हूं, आज ही भारत की वीर बेटी, बुन्देल खन की शान, बिरांगना रानी, लश्मी बाय की जेनती भी है, इस कारिकम के बाद, मैं जासी भी जाओंगा, डिफेंस का एक बहुत बड़ा कारिकम बहाँ चल रहा है, भाई और बहनों, बीते साथ सालों में, हम कैसे सरकार को, दिल्ली के बंद कमरों से निकाल कर, देश के कोने कोने में लाए है, महोबा, ये इसका साक्षाद गवा है, ये धर्ती, ऐसी योजनाओ, ऐसे फसकलों की साक्षी रही है, जिनोंने देश की गरी माताओ, बैनों, बेटियों के जीवन में बड़े और सार्थक बड़लाव किये हैं, कुछ महिने पहले ही, यहां से, पुरे देश के लिए, उजवगा योजना के, दूसरे चरण की शुरुवात की गई, मुझे आद है, कुछ साल पहले मैंने, महोबा से ही, देश की करोडों मुस्लिम बेहनों को, और मुस्लिम बेहनों को वादा किया था, कि मैं मुस्लिम बेहनों को तीन तलाग की परेशानी से मुक्ति दिला कर रहूँगा, महोबा में किया वो वाइदा, पूरा हो चुका है, भाई और बेहनों, अब आज मैं यहां बुंदेल खंडी बेहनों, और मेरे प्यारे किसान भाई और बेहनों को, बहुत बड़ी सौगाश सौपने आया हूँ, आज अर्जुन सहायक परियोजना, रतवली बांध परियोजना, भावनी बांध परियोजना, और मजगाव, चिल्ली, स्पिक्लर, सिंचाई परियोजना का लोकारपन करने का मुझे सवभाग्य मिला है, तीन हजार करोड रुपे से अधिक की लागत से बनी, इन परियोजनाओं से महोबा के लोगों के साथ ही हमिरपूर, बांधा और ललितपूर, जिले के भी लाखों लोगों को, लाखों किसान परिवारों को लाभ होगा, इन से चार लाख से अधिक लोगों को, पीने का शुद्ध पानी भी मिलेगा, पीडियों से जिस पानी का इंतजार था, वो इंतजार आज समापत होने जा रहा है,